अलग अलग रेक बनाए हुए नहीं है। ये तीस से पैंतीस साल पुराना किचन है और इसको मैनेज करके मैं मॉडर्न किचन की तरह रखती हूँ। जब भी हम रोटी बनाते हैं, ज़रूर डालें। एक चम्मच, आधा चम्मच ज़रूर डालें। ज़्यादा टाइम भी नहीं लगा है, बिल्कुल ही कम टाइम लगा है। Hi guys, welcome back to my channel C R kitchen blogs. तो गाइज़, आज मैं आपके साथ शेयर करने वाली हूँ हमारे किचन को किस तरीके से हम साफ़ सुथरा रखें, जो कि पूरे दिन साफ़ रहे और बिल्कुल भी गंदा ना हो। तो कौन कौन सी बातें हैं जो हमें ध्यान में रखनी चाहिए जिससे हमारा किचन गंदा नहीं होगा। तो सबसे पहले देखिए, चाहे तो आप खुद साफ़ करते हो बर्तनों को, चाहे आपकी मेड आती हो, तो इस तरीके से जो बर्तनों के पहाड़ बना करके हम रख देते हैं वो बिल्कुल भी अच्छे नहीं लगते हैं। तो इसके लिए मैं बर्तनों को अलग अलग छांट रही हूँ, बड़े बर्तन बाहर निकाल रही हूँ। देखिए, कढ़ाई, भगोना वगैरह, तो सारे बड़े बड़े बर्तन मैं बाहर निकाल देती हूँ। उसके बाद बताती हूँ आपको क्या क्या करना है। तो चलिए, यहाँ पर मैंने बर्तन निकाल लिए हैं लगभग। तो सारे बर्तन अपने अपने जगह पे रख देने हैं जहाँ हम रखते हैं। कैसे कैसे रखने हैं वो भी देखिए। तो ये मैंने सारी प्लेट्स उठा ली हैं और जो रेक है बर्तनों का उसके अंदर रख देंगे इस तरीके से। इससे क्या होगा, जब भी हमें ज़रूरत पड़ेगी तो हम निकाल लेंगे और इधर उधर भी नहीं बिखरेंगे। और थाली जो है वो यहाँ पे रख देती हूँ मैं, हमेशा यहीं पे रखती हूँ स्लैब के ऊपर। तो मेरे पास अलग अलग रेक बनाए हुए नहीं हैं। ये तीस से पैंतीस साल पुराना किचन है और इसको मैनेज करके मैं मॉडर्न किचन की तरह रखती हूँ। तो ये देखिए, यहाँ पे चम्मचदानी है, चम्मच इसके अंदर रख देती हूँ। जब भी ज़रूरत होती है तो फटाफट मिल जाती है, इधर उधर ढूँढने की ज़रूरत नहीं पड़ती है। और अब देखिए, सारा बर्तन मैंने अपनी अपनी जगह पे रख दिया है। गिलास, कटोरी, बड़ी कटोरी, कप, ये देखिए इस तरीके से मैं सामने रख लेती हूँ। और ये हर रोज़ जाने वाले बर्तन हैं। और अब व्यू देख लीजिए आप सेट करने के बाद। और अगला टिप्स है, किचन को किस तरीके से क्लीन रख सकते हैं हम। तो उसके लिए जब भी हम सब्जियां कट करते हैं तो उसके छिलके हर कहीं डाल देते हैं और बाद में हमें उठाने का टाइम भी नहीं मिलता है। तो इससे अच्छा है आप एक प्लेट रख लीजिए और जितने भी सब्जियों के छिलके उतारो तो प्लेट के अंदर उतारो, आपको इधर उधर से उठाने नहीं पड़ेंगे और उठाने में ज़्यादा टाइम लगेगा, मेहनत लगेगी, तो वो भी नहीं करना पड़ेगा। अब आप इनको उठा करके बाहर डाल सकते हो डस्टबिन में।
साथ ही साथ आपका काम बन जाएगा। ये देखिए। और अगला टिप्स है, जब भी हम सब्ज़ी बनाते हैं, सब्ज़ी में तड़का लगाते हैं तो तेल बहुत ही ज़्यादा उछलता है, क्योंकि तड़का अगर करारा नहीं लगाएँ तो सब्ज़ी स्वाद नहीं बनती है। तो इसके लिए करारा तड़का लगाना पड़ता है और इसमें से तेल भी उछलता है जब करारा लगाते हैं तो। और साथ में जो टाइल होती हैं, इन टाइल के ऊपर छींटे लग जाते हैं, जो गैस के साथ में है या फिर इंडक्स के साथ में है। तो ये सबसे अच्छा रहेगा कि साथ ही साथ आप कपड़ा लेकर के और एक हाथ मार दें, तो साथ ही साथ आपकी टाइल्स जो है साफ़ हो जाएंगी, दागे नहीं बनेंगे, पीले नहीं पड़ेंगे, ये टाइल्स पीली पड़ जाती है। तो ये टिप्स भी अच्छा है, आप ज़रूर ट्राई करें। अगला टिप्स है रोटी बनाने को लेकर। जब भी हम रोटी बनाते हैं तो चकले के बाहर बहुत सारा आटा फैल जाता है। इसके लिए आपको अच्छा रहेगा या तो आप अखबार लगाएं, अगर अखबार नहीं है तो बड़ा सा प्लेट लगा लें इस तरीके से। जो भी आटा गिरेगा प्लेट के ऊपर गिरेगा या फिर आप जो भी मैट वगैरह लगाते हो उसके ऊपर गिरेगा। तो इससे क्या होगा, आपका सरफेस जो है वो ख़राब नहीं होगा और आपको आटा जो बिखरा हुआ है उसको बटोरने में काफ़ी टाइम लगता है, वो भी नहीं लगेगा। तो ये देखिए जो आटा है ये इस तरीके से अलग उठा सकते हो आप। तो ये टिप्स भी आप ज़रूर ट्राई करें। और रात के समय देखिए जब सारे बर्तन धो लेते हैं तो एक बर्तन अगर रह जाता है तो आप उसे छोड़े नहीं, उसको आप साथ ही साथ क्लीन करें। ये देखिए दूध का गिलास पड़ा था जब मैं किचन में आई, तो इसको भी आप साथ के साथ साफ़ कर दें ताकि इसके चींटियाँ वगैरह ना लगें। और इसमें क्या है, पड़ा रहेगा तो स्मेल भी आने लग जाएगी, किचन में भी स्मेल आएगी तो और बर्तन इकट्ठे हो जाएंगे सुबह तक। ये सुबह पता नहीं हम कब साफ़ करेंगे, जब तक पड़ा रहेगा तो आप इसको साथ के साथ ही साफ़ कर दें। और जूने जो भी होते हैं, आपके लोहे वाले हो, जो कपड़े वाला है, कोई भी हो, दोनों को आपको धो करके रखना है ताकि इनमें स्मेल ना आए। और इसके बाद मैं बताती हूँ आपको, जो टैप होती है हमारी, इसके ऊपर छींटे लग जाते हैं साबुन के। साबुन और पानी के छींटे लग करके सूख करके सफ़ेद हो जाते हैं और साथ में ये टाइल्स हैं, इनके ऊपर भी लग जाते हैं और यह भी गंदी हो जाती है। तो इसको आप साथ ही साथ साबुन का हाथ मार करके और साथ ही साथ साफ़ कर दें। ये प्रोसेस मैं रात का बता रही हूँ आपको। तो साथ ही साथ देखिए मैं इस तरीके से साबुन लगा करके और पानी डाल करके साथ ही साथ धो देती हूँ। इसमें बहुत ज़्यादा टाइम भी नहीं लगा है, बिल्कुल ही कम टाइम लगा है और साथ ही साथ साफ़ हो गया है। नहीं तो ये धीरे धीरे पीला पड़ जाता है और बहुत ही ज़्यादा मेहनत लगती है हमें साफ़ करने में।
तो ये आप ज़रूर ट्राई करें, आपको बहुत आसानी होगी आपका काम करने में। साथ में देखिए जो ये हमारी जाली होती है, इसके अंदर अगर कोई पीस सब्जी का, रोटी का कोई भी टुकड़ा है तो आप साथ ही साथ इसे बाहर निकाल दें, नहीं तो इसके अंदर कीटाणु हो जाते हैं, चींटियाँ लग जाती हैं और कॉकरोच वगैरह भी आने का यहाँ पे खतरा रहता है। साथ ही साथ आप बाहर निकाल दें इसको, डस्टबिन में डाल दें। ये भी ध्यान रखने की बात है। दूसरा, आप इसके बाद साबुन का जूना लेकर के जो बर्तनों की, सब्जी की, तेल की, घी की चिकनाई लगी हुई है बर्तन धोने के बाद, वो चिकनाई आप साबुन से एक बार साफ़ कर दें। जहाँ चिकनाई लगी होती है वहाँ पे चींटियाँ बहुत ज़्यादा आती हैं, तो यहाँ पर आप साबुन का हाथ मार करके एक और ऊपर पानी डाल करके धो दें, तो आपका सिंक जो है बहुत ही चमकदार भी रहेगा, साथ में सुंदर भी दिखेगा और आपका काम भी हल्का हो जाएगा। सुबह तक किचन साफ रहेगा। और अगला टिप्स है ये जूना। जूना आपको हमेशा झड़का करके रखना है, थोड़ा सा झटका करके, ताकि ये जंग ना लगे इसमें। अगला टिप्स है ये जो जाली होती है इसके अंदर आप बेकिंग पाउडर ज़रूर डालें, एक चम्मच, आधा चम्मच ज़रूर डालें, क्योंकि इस नाली के अंदर से बदबू आने लग जाती है। और ऊपर से आप दो लीटर के करीब इसके अंदर गर्म पानी डाल दें, जितने भी कीटाणु हैं मर जाएंगे और बेकिंग पाउडर जो है कीटाणु रहित बनाता है। तो कैसा लगा आज का वीडियो? अगले वीडियो तक के लिए बाय, टेक केयर।